और इस वक्त मंच पर मैं आमंत्रित करना चाहूँगी सुरेश जैन साहब, प्लीज़ मंच पर आएगा। TMU के चेयरमैन हैं। TMU की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले थोड़ा सा TMU को ब्रीफ अगर हमें आप दें तो बहुत बेहतर।
Teerthanker Mahaveer विश्वविद्यालय मुरादाबाद में एकमात्र प्राइवेट यूनिवर्सिटी था 2008 में। उसके बाद एक और यूनिवर्सिटी भी यहाँ बनी। शिक्षा के क्षेत्र में हम लोग बहुत पिछड़े हुए से थे, क्योंकि जो पुरानी Education थी वही यहाँ पर दी जा रही थी। आजकल के हिसाब से जो टेक्निकल Education, मेडिकल Education या मेडिकल सुविधाएं वगैरह हैं वो यहाँ पर नहीं उपलब्ध थी। 2001 में एक मैनेजमेंट कॉलेज और कंप्यूटिंग साइंस का एक कॉलेज की स्थापना सिटी कैंपस में की गई और 2008 में यूनिवर्सिटी और मेडिकल कॉलेज की स्थापना दिल्ली रोड पर की गई और उससे पहले 2005 में एक Dental कॉलेज की स्थापना भी यहाँ पर की गई।
जी।
तो अब ये बड़ा एक कैंपस है 140 एकड़ का, 15-14 से ज़्यादा, 15 के करीब यहाँ कॉलेजेस उसमें हैं, 14,000 के करीब स्टूडेंट्स वहाँ पढ़ते हैं, चार साढ़े चार हज़ार स्टूडेंट्स वहाँ हॉस्टल्स में रहते हैं और हमारी 100 बसेस से आसपास के 100 किलोमीटर तक के स्टूडेंट्स भी कई हज़ार की संख्या में वहाँ आते हैं। मेडिकल हॉस्पिटल में भी हम लोग काफ़ी काम करते हैं। हमारे पास 150 मेडिकल एमबीबीएस की सीट हैं, 126 पीजी की सीट्स हैं, जिसके कारण जब उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा हमें लेवल 3 हॉस्पिटल डिक्लेयर किया गया, जो इन पांचों डिस्ट्रिक्ट्स में कोई इससे पहले और नहीं था, तो वो जिम्मेदारी भी हमने बखूबी निभाई। और आपको जानकर खुशी होगी कि उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा कोरोना के मरीज हमारे द्वारा इलाज किए गए।
सर, यूनिवर्सिटीज़ की अगर हम बात करें तो यहाँ पर मुरादाबाद में क्या और यूनिवर्सिटीज़ की ज़रूरत है ताकि जो मुरादाबाद के बच्चे हैं, चूँकि अभी ऐसा नहीं है कि तमाम जो लोग हैं मुरादाबाद के वहीं पढ़ते होंगे, बाहर का रुख भी करते होंगे, तो क्या सरकार को यहाँ पर और यूनिवर्सिटी लाने की ज़रूरत है? कितने डेवलपमेंट की ज़रूरत Education में है यहाँ पर और अभी?
देखिए, सरकार को क्या करने की ज़रूरत है ये तो नेता लोग बताएंगे या अधिकारी लोग बताएंगे।
हम्म हम्म बिल्कुल सर,
सरकार के बारे में या सरकार क्या कर सकती है वो मैं अपने बारे में ज़रूर बता दूं कि हम लोग लगातार अपने स्टैंडर्ड को ऊंचा करने के प्रयास में हैं, अपनी क्वालिटी Education को लगातार बढ़ाने के प्रयास में हैं और मेडिकल की हम लोग 100 सीट्स एमबीबीएस की और बढ़ाने की तैयारी में हैं।
मंच आपका है सर। बिल्कुल
इसके अलावा कैंसर हॉस्पिटल्स की यहाँ दिक्कत है एक, तो एक सस्ता और गरीब आदमी को भी जिसमें इलाज मुहैया हो सके ऐसा कैंसर हॉस्पिटल भी हम यहाँ बनाने की तैयारी में हैं।
ठीक, यानी कि इस और सर प्रोग्रेस लगातार जारी है। जब हम हॉस्पिटल्स का रुख करते हैं तो अक्सर हम देखते हैं कि बजट बहुत ज़्यादा हो जाता है और फिर सर हमें सरकारी जो अस्पताल होते हैं उनका रुख करना पड़ता है। तो एक जिम्मेदारी है आपकी, आप कोशिश कर रहे हैं, वो बहुत बेहतर है, लेकिन इसको लेकर कितना बेहतर होगा, राहत रहेगी?
मैं, मैं आपको बता दूं कि हमारे यहाँ 1500 से 1800 मरीज की रोज़ाना ओपीडी होती है और ओपीडी का एक भी रुपया चार्ज नहीं किया जाता, not a single रुपया।
हम्म ये बहुत बढ़िया।
इसके बाद जब कोई डॉक्टर उसको देखता है, अलग अलग डिपार्टमेंट में 20 डिपार्टमेंट हैं, उस सुपर स्पेशलिटी उसके अलावा है, तो उन 20 के 20 डिपार्टमेंट में प्रोफेसर लेवल के, एसोसिएट प्रोफेसर लेवल के या असिस्टेंट प्रोफेसर लेवल के जो भी डॉक्टर्स उन मरीजों को देखते हैं, किसी से भी कोई चार्जेज नहीं लिए जाते। हमारे यहाँ मरीज आएगा, अपने टेस्ट कराएगा जो बाज़ार से 20, 25, 50% रेट पर होंगे, और उसके बाद उसका पर्चा लिख दिया जाएगा दवा का, वो दवा हमारे यहाँ से भी खरीद सकता है, कहीं और से भी खरीद सकता है। तो इस तरह से केवल दवा के पैसे उसको देने हैं या मामूली टेस्ट का पेमेंट उसको करना है जो बहुत ज़रूरी हो, क्योंकि हम लोग जो काम करते हैं हॉस्पिटल में वो अपने स्टूडेंट्स की Education के लिए करते हैं, और ऑलमोस्ट ये जो सरकारी हॉस्पिटल्स हैं उनके लगभग एट पार हमारी सेवाएं हैं। और क्योंकि हमारे यहाँ डॉक्टर्स की अवेलेबिलिटी सैकड़ों में है, जिसके कारण हम कोरोना में भी और अभी भी आज की तारीख में भी हमारे पास 400 के करीब मरीज दाखिल हैं। उनके अटेंडेंट, उनके बैठने की सुविधा, उनके वहाँ पर कम से कम पैसों में खाने की सुविधा, तमाम सुविधाएं गरीब आदमी के हिसाब से हम लोग दे रहे हैं और उनकी बहुत दुआएं हमें मिलती हैं। और हमारा मरीज पाँच दस हज़ार रुपये में जो ऑपरेशन करा के चला जाता है वो एक बड़ी बात है। और ये इससे मुझे एक संतुष्टि होती है कि समाज ने जो मुझे इतना कुछ दिया है मैं उसको कुछ हिस्सा उनको वापस कर पा रहा हूँ।
बिल्कुल सर, बेहतर ये समाज की बेहतरी के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप जैसे लोग इस तरीके से काम लगातार करते रहें। अ, हम स्वास्थ्य की जब बात करते हैं तो स्वास्थ्य सेक्टर ऐसा सेक्टर है कि कहीं खामी रह जाती है, कोशिश की जाती है लगातार, लेकिन उस खामी को दूर करने के लिए आप लगातार प्रयासरत हैं, लेकिन उसी प्रयास में और कितना एड ऑन होना चाहिए और कितनी चीज़ें होनी चाहिए यहाँ पर ताकि मुरादाबाद के लोग मुरादाबाद में ही रहें, दिल्ली का रुख ना करें।
मैडम, हमेशा ये प्रयास हर अच्छी संस्था का रहता है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की सेवा कर पाए, और उसमें हम लोग कामयाब भी होते हैं। नतीजे के तौर पर ये मैं आप ये तो नहीं कहूँगा कि दिल्ली जाने वाले मरीजों की संख्या कम हुई है, मगर निश्चित रूप से न केवल हमारे मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल में बल्कि और भी हॉस्पिटल्स काफ़ी यहाँ बने हैं जो काफ़ी अच्छे से काम कर रहे हैं। और जहाँ पहले थोड़ा भी सीरियस मरीज होता था तो उसको दिल्ली लेके भागते थे, अब उसकी उसमें बहुत ज़्यादा कमी आई है और काफ़ी बेहतर सुविधाएं अब मुरादाबाद में मिलने मिल रही हैं। और और भी सभी लोग और बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि दिल्ली में जाने के बाद भी उसको कितना मिल पाता है, कितना उसको अटेंड कर पाते हैं, क्या होता है, वो वही जानता है जो जाता है। लेकिन मेरा अपना मानना ये है कि जब कभी भी आप एक किसी सीरियस मरीज को या गंभीर हालत में मरीज को लेकर दिल्ली दौड़ते हैं, ये हमारे बैठे हैं मेयर साहब, ये खुद इस बात के सबूत हैं। मेयर साहब ये खुद इस बात के सबूत हैं कि इनकी वाइफ को जब प्रॉब्लम हुई बीमारी की तो ये यहाँ से उसको दिल्ली लेके गए और अनफॉर्चुनेटली दिल्ली पहुंचते पहुंचते वो एक ऐसी महिला जो मुरादाबाद के ताज में एक हीरे की तरह थी, वो हमारे बीच नहीं रही। तो हमेशा ये प्रयास रहता है कि सीरियस से सीरियस मरीज यहाँ पर ठीक किए जाएं और वो हो भी रहे हैं। लेकिन अब जिसके पास पैसे ज़्यादा हैं तो वो तो अमेरिका भी जाएगा, वो तो लंदन भी जाएगा, वो दिल्ली भी जाएगा, वो हैदराबाद भी जाएगा, वो अलग बात है। लेकिन एक कॉमन मैन के लिए हम सारी सुविधाएं दे रहे हैं। सारी सुपर स्पेशलिटी जितनी भी हैं उनमें सब में हम ट्रीटमेंट कर रहे हैं। डायलिसिस हो, ब्रेन की सर्जरी हो, नी ट्रांसप्लांट हो, और हार्ट का हार्ट सर्जरी हो। बहुत दिन से अब जैसे आप दिल्ली में जाकर हार्ट सर्जरी कराएंगे तो तीन चार पाँच लाख रुपए लगेंगे। हम लोग मात्र नब्बे हज़ार रुपये में हार्ट सर्जरी करके उसको घर भेज देते हैं। इंस्टेंट जो गवर्नमेंट ने रेट तय किए हैं उसके उसके ही अपने इंस्टेंट के, वो तीस पैंतीस हज़ार रुपये में लग के वो अपने घर चला जाता है। ऐसे ही हार्ट के ऑपरेशंस हों और तमाम दुनिया के ऑपरेशंस हों, जो गरीब आदमी कभी सोच भी नहीं सकता था, उसके बजट में उसको हम लोग यहाँ ठीक कर रहे हैं। हार्ट की सर्जरी जैसे ओपन ही अब तक होती थी, पर हम लोग उसको दूरबीन विधि से भी कर रहे हैं। छोटे से दो टीके लग, टाँके लगते हैं और हार्ट की सर्जरी बहुत कुछ हो जाती है। तो जो बेस्ट पॉसिबल डॉक्टर्स हैं, क्योंकि हमें 126 सीटें मेरे पास हैं, जो शायद नॉर्दर्न इंडिया में मेडिकल एमडी और एमएस की सबसे ज़्यादा सीटें किसी भी प्राइवेट कॉलेज पे होंगी। ये बहुत दिनों से मेरे पास है और अभी तक वो रिकॉर्ड किसी से टूटा नहीं है। उनको पढ़ाने के लिए हमें बहुत अच्छे डॉक्टर्स की ज़रूरत होती है, क्योंकि जो हमारा प्रोडक्ट मार्केट में जाएगा एमडी एमएस होने के बाद, और भगवान की कृपा से वो जहाँ जहाँ जाता है, चाहे वो एम्स में जाए चाहे कहीं और जाए, उनको ये क्वालिटी होती है और वो अपने उस जो उनकी वर्किंग एफिशिएंसी है उसकी वहाँ छाप छोड़ते हैं। इसका एक मैं आपको उदाहरण बताता हूँ कि जितने गवर्नमेंट, जितने दिल्ली में बड़े हॉस्पिटल्स हैं, अपोलो हैं और दूसरे हैं या एम्स हैं, वहाँ के बच्चे, उनके डॉक्टर्स के बच्चे अगर गवर्नमेंट का बहुत बढ़िया उनको मेडिकल कॉलेज नहीं मिलता है तो उनकी फिर फर्स्ट चॉइस यहाँ होती है। नतीजे के तौर पर दिल्ली में जो top of the top doctors हैं दिल्ली के, उनके बच्चे यहाँ एमबीबीएस और पीजी करने आ रहे हैं। ऐसी तमाम, मतलब एक लंबी लंबी फहरिस्त है। आईपीएस अफसर्स हों, आईएएस अफसर्स हों, दिल्ली के जस्टिस हों, दूसरी जगह के हाई कोर्ट के जस्टिस हों, तमाम लोगों के बच्चे अगर यहाँ पढ़ने आ रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि हम उन्हें कुछ दे पा रहे हैं, कोई क्वालिटी Education हम उन्हें दे रहे हैं।
बिल्कुल सर, ये भरोसा ही है। और जैसा कि जिक्र आपने करा यहाँ पर कि जिसके पास ज़्यादा पैसे होंगे वो बाहर जाएगा, लेकिन शायद वो भरोसा जब कोई जीत लेता है तो फिर बाहर जाने का ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और I am sure वो भरोसा जो है वो आप पर लोगों का बन रहा है और आगे भी बनता रहेगा इसी तरीके से। हमें उम्मीद यही है कि आप अपने डिपार्टमेंट से मुरादाबाद को जो है वो और आगे लगातार बढ़ाते रहेंगे और इसी तरीके से जनता के लिए समर्पित रहेंगे। आप दोनों का बहुत शुक्रिया यहाँ पर हमारे साथ जुड़ने के लिए, हमें मंच देने के लिए यहाँ पर बहुत शुक्रिया आप दोनों का।